हेलो दोस्तों वेलकम बैक मेरा नाम है अब्दूल और आप देखरें टॉक में अब्दूर्ट यूट्यूब चैनल उमीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे और आज की अपडेट आ रही है ओईल इंडिया लिमिटेट की तरफ से और यह जोब अपडेट बहुत ही जाएगी तो यार पूरी बाते वीडियो के इंदर करेंगे इसी तरह की अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर दो तकि नोटिफिकिशन आपको हर रोज 6 बज़े मिलता रहेगा क्योंकि हमारी वीडियो डेली 6 बज़े आती है तो इ कौन कौन अप्लाइब कर सकता है सबसे पहले अपने नहीं दियो तो आप यहां पर अप्लाइब कर सकते हो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है तो आप यहां पर प्लाइब कर सकते हो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है यहां पर प्लाइब कर सकते हो कोई दिक्कत वाली बात नह की है Tech वाली भी है अगर अपने यहां यहां पर pseudo नहीं पर इनका पॉस्टने में जी फिशिक्स तो आपने यहां पर पोस्ट देजिब्रवेशन जीओ पिसमें किया है तो भी आप यहां पेप्लाई कर सकते गया है अगर अगर आपको अपना का तो आपने अगर वी बिटेक पेट्रोलियम इंजिनिरियर से किया हुआ है तो भी आप यहां पर अप्लाइ कर सकते हो M.E.M. टेक वालों को भी अलाउड रखा गया है उसके बाद ड्रिलिंग में यहां पर अगर आपने मेकैनिकल किया हुआ है M.E.B. टेक तो आप यहां पर अप्लाइ कर सकते हो देखो मेकैनिकल की सब ब्रांचिस जैसे के Automation, Automobile, Industrial, Power, Manufacturing, Production यह सब यहां पर एक्स्क्लूड किया है मतलब अप्लाइ नहीं कर सकते है दूसरा उसके बाद Senior Officer Production की बात करे तो इसमें अगर आपने B.B.Tech किया हुआ है मेकैनिकल से तो आप यहां पर अप्लाइ कर सकते हो वापस से वही परांचिस को Exc сообщound किया हुआ है और अगर आपने Master किया हुआ है तो भी आप यहां पर अप्लाइ कर सकते हो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है Now देखो जिए के यहां पे तेरा वेकेंसी है जूवीजिक्स में आठ रेजर्वेर में छे है फिर यहां पे डिलींग में आठ है फिर प्रोड़क्शन में यहां पे साथ है चैना सप पल्षreiben फिर चैनन तो बस यह तो वैकेंसी का डिस्यपिशन हो गया है यह के लिए 27 चले तो 27 एमिम टेक जांपर 29 लिमिट है बागी यहां पर पांच साल जो भी यहां पर बढ़ाया जाता है वो तो बढ़े गाई मतलब सेलेक्शन किस तरह से होगा एपलाई कर सकते हो कब एपलाई करना है तो सारी चीज़े यहां पर बता देता हूं तो यहां आप यहां पर apply करना शुरू कर सकते हो इसकी यहां पर 8 तरिक से शुरू हुआ है और यह चलने वाला है 28 सप्टेमबर तक फीज यहां पर आपको एक भी रुप्या पे नहीं करना है और यहां पर selection की बात करें तो selection यहां पर exam होने वाली है मतलब यह exam रखेंगे जिसमें यहां पर return test है return test के साथ यहां पर इन्होंने यहां पर group discussion and personal interview रखा है अब इस पॉइंट पर एक चीज आपको बताना चाहूंगा बले इन्होंने gate exam के थुरू नहीं रखा हुआ है लेकिन यहीं जो return test ले रहे है जहां पर total 100 marks से इसका weight यहां पर 85% है और generally gate base पर भी selection होता है तो उसका 85% ही weight होता है तो आपको एक बात बताओ ना तो यह exam कुछ gate से कम नहीं होने वाली है बस benefit यह मिल जाएगा कि अगर gate आप miss कर गए हो तो आप यहां पर apply कर सकते हो बस यहीं फरक है बाकी यहां पर कोई फरक नहीं है ग्रूप discussion यहां पर वही है 5% और personal interview कर 10% मतलब main weightage पूरा एक्जाम पर एक्जाम में अच्छे माक्स आ गए मतलब यहां पर आपका selection हो जाएगा remuneration की बात करते हैं तो यहां पर आपका जो है package जो है एक लाग तक हो सकता है मतलब 60,000 यहां पर बेजिक फिर यहां पर allowance बढ़ जाएंगे सब कुछ यहां पर तो एक लाग तक total एमोल्मेंट्स यहां पर count होते है एक लाग हर महीने आपको यहां पर एक लाग तक की salary मिल ज रखी है तो आपको अच्छा कासा मौका मिल सकता है अब यहां पर अगर आप apply कर रहे हो तो यहां जरूर से comment करके बताना मुझे तो लगता ही है आपको apply करना चाहिए जो भी यहां पर valid ब्रांचे से अगर आपने ब्रांचे से engineering किया हुआ है तो आपको apply करना चाहिए एक experience अच्छा कासा बन जाएगा and please नहीं है तो यार आपका यहां पर इतना नुकसान नहीं हो रहा है तो बस यही बात है oil India में जो update आई हुई है सारी पी सारे links आपको description में मिल जाएगी मिलते नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए goodbye take care